गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम करेंगे आपकी सेवन्थ क्लास की बुक व्याकरण का लेसन नंबर टू, वर्ण विचार। इसमें फ़र्स्ट क्वेश्चन है बच्चों आपका, वर्ण किसे कहते हैं? वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई है बच्चों, जिसके और टुकड़े नहीं किए जा सकते। वर्णमाला किसे कहते हैं? वर्णमाला का अर्थ होता है बच्चों वर्णों का समूह। वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। वर्ण के आगे बच्चों दो भेद होते हैं, एक होता है स्वर और दूसरा होता है व्यंजन। पहले हम करेंगे कि स्वर किसे कहते हैं। वे वर्ण जिनके उच्चारण में किसी अन्य वर्ण की सहायता की आवश्यकता नहीं होती। जब स्वरों का आप उच्चारण करते हैं तो बच्चों किसी भी दूसरे वर्ण की सहायता नहीं ली जाती, अकेले अपने आप बोले जाते हैं, ये स्वर कहलाते हैं। इनका उच्चारण करते समय हवा मुख से बिना किसी रुकावट के बाहर निकलती है। ये संख्या में ग्यारह होते हैं, जैसे अ, अनार, आ, आम, ई, इमली। ये जो एन आर सारा होता है, ये सारे क्या हैं? स्वर। स्वर के आगे तीन भेद होते हैं बच्चों, ह्रस्व स्वर, प्लुत स्वर स्वर और दीर्घ स्वर। पहले हम करेंगे ह्रस्व स्वर। जिन स्वरों के उच्चारण में केवल एक मात्रा का समय लगता है उसे ह्रस्व स्वर कहते हैं। ये संख्या में चार होते हैं, अ, छोटी ई, छोटा उ और री ऋषि। फिर है बच्चों दीर्घ स्वर किसे कहते हैं? वे स्वर जिनके उच्चारण में ह्रस्व स्वर से दुगना समय लगता है, डबल समय लगता है, उसे बोलते हैं दीर्घ स्वर। ये संख्या में सात होते हैं, आ, आम, ई, ईख, उ, ऊन, ए, एड़ी, ऐनक, ओखली और ओ औरत। आगे है प्लुत स्वर। इनके उच्चारण में दीर्घ स्वर से ह्रस्व स्वर से तीन गुना समय लगता है। देखो दीर्घ स्वर में दुगना समय लगता था और प्लुत स्वर में तीन गुना समय लगता है। इसका चिन्ह एक एस के जैसे होता है, इसको बोलते समय ज़्यादा टाइम लगता है। जैसे आप बोलते हैं हे राम, तो राम के बाद काफ़ी लंबी आवाज़ आती है ओम, बीच में एस का साइन आता है ना, इसे बोलते हैं प्लुत स्वर। फिर है अनुस्वार। इसका जो चिन्ह होता है बच्चों वो शिरोरेखा, शिरोरेखा होता है किसी शब्द के ऊपर जब अपन लाइन लगाते हैं, इसका चिन्ह शिरोरेखा के ऊपर एक बिंदु के रूप में लगाया जाता है। इसका उच्चारण करते समय हवा नाक से बाहर निकलती है। ऊपर जो बिंदी लगाते हैं बच्चों उसे बोलते हैं अनुस्वार, जैसे हंस, कंघा, पंख, पंचम आदि। अनुनासिक, इसका जो चिन्ह होता है वो शिरोरेखा के ऊपर लाइन के ऊपर चंद्र बिंदु के रूप में लगाया जाता है। इसका उच्चारण करते समय हवा नाक और मुख से समान दबाव के साथ बाहर निकाल, ऊपर चाँद बिंदु लगाते हैं इसे बोलते हैं अनुनासिक, जैसे गवाना, हँसी, चाँद, नांद, टांग, मांग, कुछ भी। आगे है बच्चों आपका विसर्ग किसे कहते हैं। विसर्ग लास्ट में किसी शब्द के दो बिंदियाँ सी लगी होती हैं उसे बोलते हैं विसर्ग। इसका उच्चारण है की तरह किया जाता है बच्चों, जैसे अत है, प्रात है। ये अधिकतर संस्कृत के जो शब्द होते हैं संस्कृत के, उनमें ज़्यादा यूज होता है बच्चों। प्रातः है, सप्तः, अंततः, अतः, ठीक है। आगे है बच्चों, व्यंजन किसे कहते हैं? वे वर्ण जिनका उच्चारण करते समय स्वर की सहायता ली जाती है। पहले मैंने करवाया था आपको स्वर। जिन वर्णों का उच्चारण करते समय किसी भी अन्य स्वर की सहायता नहीं ली जाती, इसमें सहायता ली जाती है। ये डिफरेंस है इनमें, इसे बोलते हैं व्यंजन। इनका उच्चारण करते समय हवा मुख के अलग अलग स्थानों को छू कर निकलती है। ये संख्या में थर्टी थ्री होते हैं, क, ख, ग, घ, ण, ये सारे क्या होते हैं? व्यंजन होते हैं बच्चों। आगे है आपका व्यंजन के कितने भेद हैं? व्यंजन के आगे बच्चों तीन भेद हैं, स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन और ऊष्म व्यंजन। पहले हम करेंगे स्पर्श व्यंजन। स्पर्श व्यंजन किसे कहते हैं? स्पर्श का मतलब होता है बच्चों छूना। जिन वर्णों व्यंजनों के उच्चारण के समय श्वास वायु, जीवा, जीभ और मुख के अलग अलग भागों को स्पर्श करते हैं उसे बोलते हैं स्पर्श व्यंजन। ये संख्या में 25 होते हैं, 25 होते हैं, जैसे क, ख, ग, घ, ण, क से लेकर म तक 25 आ जाते हैं। ये सारे क्या हैं? स्पर्श व्यंजन। जैसे जो क की लाइन होती है, क, ख, ग, घ, ण, इसे बोलते हैं क वर्ग। ये पांच वर्ग होते हैं। च वाली लाइन को च वर्ग, ट वाली लाइन को ट वर्ग, त वाली लाइन को त वर्ग और प वाली को प वर्ग बोलते हैं। आगे है अंतस्थ व्यंजन। अंत का मीनिंग होता है बच्चों मध्य और स्थ का मीनिंग होता है स्थित, जो बीच में स्थित होता है। इन व्यंजनों का उच्चारण स्वर तथा व्यंजन के मध्य का सा होता है। उच्चा इनके उच्चारण के समय जीवा मुख के किसी भी भाग को स्पर्श नहीं करती। ये संख्या में चार होते हैं, य, र, ल, व। ठीक है। आगे है ऊष्म व्यंजन। ऊष्म का मतलब होता है गर्म। इन व्यंजनों के उच्चारण के समय मुख से रगड़ खाकर उष्मा पैदा होती है, यानी उच्चारण के समय मुख से गर्म हवा से निकलती है। संख्या में चार होते हैं, श शलगम, श षटकोण, स और ह। आगे है बच्चों आपका संयुक्त व्यंजन किसे कहते हैं? दो, जो व्यंजन दो या दो से अधिक व्यंजनों के मेल से बनते हैं उसे संयुक्त कहते हैं। जैसे आप लिखते हैं श क्षत्रिय, ये दो व्यंजनों को मिला के बना है, क और श। फिर हम लिखते हैं त्र त्रिशूल, ये त और र को मिला के बना है बच्चों। फिर है आपका बच्चों द्वित्व व्यंजन। जब एक व्यंजन का अपने समरूप व्यंजन से मेल होता है तो उसे बोलते हैं द्वित्व व्यंजन। जैसे मैं लिखूं सच्चाई, आधा च भी आ गया, पूरा च भी आ गया। डिब्बा, आधा ब भी आ गया और पूरा ब भी आ गया। चम्मच, आधा मैं भी आ गया और पूरा मैं भी। जो अक्षर आधा आ रहा है वही पूरा भी आए, उसे बोलते हैं द्वित्व व्यंजन। आगे है संयुक्ताक्षर। जब एक स्वर रहित व्यंजन अन्य स्वर रहित व्यंजन से मिलता है तो होता है संयुक्ताक्षर। जैसे संयुक्त, संयुक्त में आधा क आया परंतु पूरा क्या नहीं आया, अलग से अक्षर कोई वर्ण आ गया। स्वाद आधा सो, जिसमें आधा आ जाए तो वो क्या होता है? संयुक्ताक्षर। स्थान, शुद्ध, संयुक्त, स्वाद, कुछ भी ऐसे, ठीक है? फिर है आगे बच्चों आपका वर्ण विच्छेद किसे कहते हैं? विच्छेद का मीनिंग होता है बच्चों अलग करना, शब्दों के वर्णों को अलग अलग करके लिखना वर्ण विच्छेद कहलाता है। जैसे रजत लिखते हैं हम, र र के बाद अ की साउंड है, अ, ज, अ, त, अ। फिर हम लिखते हैं कीमत कीमत पे क्या बड़ी की मात्रा है, क, बड़ी ई, म, अ, त, अ, ऐसे। फिर है बच्चों वर्ण संयोग। अब विच्छेद किए वर्ण, किए गए वर्णों को मिलाकर पहली स्थिति में लाना वर्ण संयोग कहलाता है। देखो, जब वर्णों को अलग अलग के करके लिखा तो वर्ण विच्छेद, अब अलग अलग दिए हुए हैं उनको इकट्ठा करके लिखना है तो इसे क्या बोलते हैं, वर्ण संयोग। जैसे कि शब्द है श अ ब द अ, ये अलग अलग दिए हुए हैं, इनको इकट्ठा जोड़ के लिखेंगे तो शब्द बन जाएगा। बस ये है आगे वर्ण संयोग। आपने इसका बुक वर्क फिल भी करना है बच्चों, लर्न भी करना है। उसके क्वेश्चन आंसर की मैं पिक सेंड कर रही हूँ, सभी ने साफ और सुंदर राइटिंग में अपने नोटबुक पे लिखना है और इसको लर्न करना है बच्चों। Thank you.